Hello and welcome students to PARAGON CLASSES. Class twelfth के आज के लेक्चर में हम स्टार्ट कर रहे हैं ऑप्टिक्स, जो कि एक ब्रांच है फिजिक्स का, और उस ऑप्टिक्स में हम स्टार्ट कर रहे हैं आज जो चैप्टर, उसका नाम है रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारा चैप्टर रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। ये आपके सामने जो <clears throat> अब स्लाइड आ रहा है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये आपका रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट है। और सबसे पहले हम डेफिनेशन से सीखेंगे कि रिफ्रैक्शन का मीनिंग क्या है। जैसा कि आप सब लोग जानते ही हैं कि ऑप्टिक्स फिजिक्स का वो ब्रांच है जिसमें हम लाइट के बारे में स्टडी करते हैं, और ये आपका लाइट का रिफ्रैक्शन आपको पढ़ाया जा रहा है। तो रिफ्रैक्शन के डेफिनेशन को हम पढ़ते हैं, the phenomenon of change in path of light as it goes from one medium to the another is called refraction. ये आप जो डायग्राम देख रहे हैं, तो इस डेफिनेशन को हम इस डायग्राम से समझने की आपको दिखाते हैं मेथड। इस डायग्राम में जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये एक रे ऑफ लाइट आपको दिखाई दे रही है, जहाँ लिखा है इंसिडेंट रे, और ये रे ट्रैवल करके इस पॉइंट पर स्ट्राइक करती है। ये है वो पॉइंट, और ये आप देख पा रहे हैं कि जो मीडियम है वो है एयर। इंसिडेंट रे एयर में ट्रैवल करती है, यहाँ पर जहाँ स्ट्राइक करती है ये बाउंड्री है, और उसके नीचे दूसरा मीडियम है, second medium which is glass. तो हम ऐसा कहते हैं कि light is travelling from one medium, ये देखिए लिखा है from one medium to another, तो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में एंटर हो गई लाइट। पहले मीडियम में जो रे ऑफ लाइट है उसको इंसिडेंट रे बोलते हैं, दूसरे मीडियम में एंटर हो जाने के बाद जो रे है उसको रिफ्रैक्टेड रे बोलते हैं।
और जैसा कि डायग्राम में आप देख रहे हैं, ये एक लाइन है, ये वाली, जहाँ पर हमने टिक मार्क लगाया है और वहाँ लिखा है नॉर्मल। नॉर्मल <clears throat> जो लाइन है वो एक इमेजिनरी लाइन ड्रॉ की जाती है इस सरफेस के नॉर्मल, नॉर्मल मतलब 90 degree. This line should be perpendicular to this boundary, तो परपेंडिकुलर को ही नॉर्मल कहते हैं। अब ये लाइन आप जो नॉर्मल बनाते हो, इस नॉर्मल के साथ जो एंगल इंसिडेंट रे ने बनाया है, ये जो आई लिखा है, इसको कहते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस। और आप देख रहे हैं कि ये रे ऑफ लाइट अगर बेंड न होती तो ऐसे ट्रैवल करती। ये इसका एक्सपेक्टेड पाथ है। अगर इंसिडेंट रे एयर से ग्लास में एंटर होने पर बेंड न करती तो ये जो मैंने रेड कलर से बनाया है ये ऐसे ट्रैवल कर जाती, लेकिन एक्चुअली में ये यहाँ पर ट्रैवल कर रही है, तो ये आपका रिफ्रैक्टेड रे है। और आप देख रहे हैं कि लाइट अपने एक्चुअल पाथ से बेंड हो गई है जब वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है। नीचे भी ये नॉर्मल बना है, ये रे रिफ्रैक्टेड रे है, और ये एंगल जो है ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है। ये जो आप फिनोमिनॉन देख रहे हैं, इसी फिनोमिनॉन को कहा जाता है refraction of light. Refraction word light के उस फिनोमिनॉन के लिए यूज किया जाता है जिसमें लाइट बेंड होती है when it travels from one medium to another. तो ये एक रे ऑफ लाइट जाके टकराकर बेंड हो गई, इंसिडेंट रे कहते हैं इस रे को, और बेंड होने के बाद जो रे है वो रिफ्रैक्टेड रे। इंसिडेंट रे जो नॉर्मल के साथ एंगल बनाती है वो angle of incidence, refracted ray जो नॉर्मल के साथ एंगल बनाती है वो है एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। तो ये फिनोमिनॉन कहलाता है रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। और हमेशा इस फिनोमिनॉन में लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है। यहाँ पर एक मीडियम ग्लास है, एक मीडियम एयर है, दूसरा मीडियम है ग्लास। एयर से ग्लास में जा रही है, एयर से वाटर में जा सकती है, वाटर से ग्लास में जा सकती है। एक मीडियम से दूसरे किसी भी मीडियम में लाइट जाएगी तो उसको रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट कहा जाता है।
तो ये फिनोमिनॉन अब आपको समझ में आ गया रिफ्रैक्शन क्या है। अब ये रिफ्रैक्शन जब फिनोमिनॉन टेक प्लेस करता है तो दो लॉज आपको पढ़ने हैं जो लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन कहलाते हैं। बच्चों ने छोटी क्लास में, टेंथ क्लास में रिफ्लेक्शन के भी दो लॉ पढ़े थे, वो लॉ बच्चों को याद होंगे। यहाँ पर हम रिफ्रैक्शन के लॉ अब आपको सिखाते हैं। तो ये अब हम आपको शो करते हैं लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन। देख रहे हैं इस डायग्राम में अभी आप देख पा रहे हैं रिफ्रैक्शन का फिनोमिनॉन शो किया गया है। ये आपके सामने इंसिडेंट रे, ये रे है, और उसके बाद ये आपकी नॉर्मल, नॉर्मल बताया था सबको, सरफेस साथ 90 डिग्री का एंगल बनाती है। हम सपोज कर लेते हैं ये मीडियम एयर है जिसको हम ए से डिनोट कर लेते हैं, ये मीडियम ग्लास है जिसको हम बी से डिनोट कर लेते हैं, और रे ऑफ लाइट एयर से ग्लास में एंटर हो रही है। ये जो हमारा एंगल है ये एंगल ऑफ इंसिडेंस कहलाएगा, ये हमारा एंगल एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कहलाएगा। ये हमारी कौन सी रे है? रिफ्रैक्टेड रे। तो इंसिडेंट रे ने नॉर्मल के साथ जो एंगल बनाया है वो एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये वाला एंगल है, और रिफ्रैक्टेड रे ने जो नॉर्मल के साथ एंगल बनाया है वो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है, वो ये एंगल आप देख रहे हैं। अब हम लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन पढ़ते हैं। फिनोमिनॉन आप पढ़ चुके हो, लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाए और वो बेंड हो जाए तो वो रिफ्रैक्शन कहलाता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं the phenomenon of refraction takes place according to the following two laws. ये लॉ नंबर वन है, ये लॉ नंबर टू है। पहला लॉ क्या है? फर्स्ट लॉ बोल सकते हो आप इसको, ये आपका फर्स्ट लॉ है। फर्स्ट लॉ में लिखा है the incident ray, the normal to the refracting surface. यहां लिखा है the incident ray, the normal to the refracting surface at the point of incidence and the refracted ray. क्या बोलना मतलब है, ये इंसिडेंट रे, ये नॉर्मल और ये refracted ray all lie in same plane. आपने जो रिफ्लेक्शन का लॉ पढ़ा था जिसमें कि लाइट एक मिरर पर टकराती है। ऐसे अगर आप एक मिरर देख लें तो लाइट एक मिरर पर टकराती है और टकरा के वापस चली जाती है, इसको रिफ्लेक्शन बोलते थे। और यहाँ पर नॉर्मल बनाया जाता था, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस होता था, ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन होता था। इसमें भी फर्स्ट लॉ सेम ही था, incident ray, normal and reflected ray all lie in same plane. Plane मतलब सरफेस, जैसे आप इस समय स्क्रीन पर जो सरफेस देख रहे हैं, ये रे भी इसी सरफेस पर है, नॉर्मल भी इसी सरफेस पर है और रिफ्लेक्टेड रे भी इसी सरफेस पर है। अगर ये एक ही सरफेस पर ना हो तो ये रे, इनमें से कोई एक रे स्क्रीन से बाहर की तरफ भी निकल सकती है या स्क्रीन में अंदर जा सकती है। कोई भी रे स्क्रीन से बाहर या स्क्रीन के अंदर नहीं जा रही। यही बात, यही डायग्राम अगर आप बुक में देखेंगे या अपनी कॉपी में ड्रॉ करेंगे तो जिस जो प्लेन आपका कॉपी का पेपर है उसको सरफेस या प्लेन बोलेंगे। उस प्लेन में ही इंसिडेंट रे बनेगी, उस प्लेन में ही रिफ्लेक्टेड रे बनेगी, उस प्लेन में ही नॉर्मल बनेगा। कोई भी रे कॉपी से बाहर या कॉपी के अंदर नहीं जा रही होगी। तो फर्स्ट लॉ का मीनिंग है the incident ray, normal and refracted ray. क्या बोला? Incident ray, normal and refracted ray all lie in same plane. जिस सरफेस पर आप डायग्राम बना रहे हैं उसे प्लेन ही कहा जाता है। अब आते हैं हम सेकेंड लॉ पर। ये आपका सेकेंड लॉ है और फर्स्ट लॉ के बाद हम सेकेंड लॉ देखते हैं। सेकेंड लॉ कहता है the ratio of the sine of angle of incidence to the sine of the angle of refraction is constant for the two given media. अब इसका मीनिंग क्या है देखेंगे। ये जो आप एंगल ऑफ इंसिडेंस देख रहे हो, ये लॉ कहता है अगर हम लिखें साइन आई, साइन आई का मतलब एंगल ऑफ इंसिडेंस का साइन, जैसे साइन थीटा कॉस थीटा लेते हैं हम, थीटा की जगह बस आई लिखा है, और उसको डिवाइड कर दें साइन are से, यानी एंगल ऑफ इंसिडेंस का साइन लें और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, ये रहा एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, इसका भी हम साइन लें, और ये डिवाइड करने का मतलब आपने इन दोनों का क्या निकाल दिया है, रेशो। तो जब आप रेशो निकाल देते हो साइन आई और साइन are का, वो हमेशा एक कांस्टेंट आएगा, और उस कांस्टेंट को इस चीज से डिनोट करते हैं, ये जो लिखा है, यानी यहां पर लिखा जाएगा ए म्यू बी।
और ये जो ए म्यू बी है, इसमें म्यू जो है उसे कहा जाता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ये देखें यहाँ पर कहा जा रहा है रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, लेकिन किसका? ऑफ मीडियम बी। बी मतलब सेकेंड मीडियम जो भी होगा उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहा जाएगा विद रेस्पेक्ट टू, ये देखें with respect to medium A, यानी इस बॉक्स में जो ये फॉर्मूला लिखा है, देखिए यहाँ पर भी ये फॉर्मूला दोबारा लिखा है, ये रहा इस बॉक्स में, ये ऑलरेडी प्रिंटेड है, टाइप्ड है पहले ही, लेकिन हमने आपको लिखकर जो दिखाया वो ये यही फॉर्मूला है, sine i upon sine R. देखें sine i by sine R, यानी एंगल ऑफ इंसिडेंस के साइन का और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन के साइन का जो रेशो है वो एक कांस्टेंट होता है। लेकिन जैसे कांस्टेंट का नाम होता है, आपने सुने होंगे, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट होता है, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट होता है, गैस कांस्टेंट होता है, ऐसे इस कांस्टेंट का नाम क्या है? Relative refractive index of medium B. ये याद रखें, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आप जब भी sine i by sine R निकालेंगे तो आई होगा फर्स्ट मीडियम में और आर होगा सेकेंड मीडियम में, यानी एंगल ऑफ इंसिडेंस आपका फर्स्ट मीडियम में एंगल है, रिफ्रैक्शन दूसरे मीडियम में जाने के बाद रिफ्रैक्टेड रे जो एंगल बनाती है नॉर्मल के साथ वो है। उन दोनों का रेशो से आपको हमेशा सेकेंड मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मिलेगा with respect to, with respect to first medium यानी ए। आप ए म्यू बी जब भी लिखेंगे तो उसका एक ही मीनिंग है, it is the refractive index of medium B. B का refractive index with respect to A. ये ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके पूरे इस चैप्टर में रिफ्रैक्शन में जब तक लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है ये ऑर्डर हमेशा काम आएगा आपको, बल्कि इस चैप्टर से अगले चैप्टर में डिस्पर्जन में, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट में भी ये काम आएगा। तो इसे अच्छी तरह लर्न बाय हार्ट कर लेंगे कि साइन आई यानी एंगल ऑफ इंसिडेंस का साइन और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन के साइन का जो रेशो है उसको ए म्यू बी से डिनोट करते हैं, वो एक कांस्टेंट है और उस कांस्टेंट का क्या नाम है? Relative refractive index of medium B. याद रखें, बाद वाला मीडियम, सेकेंड मीडियम जिसमें लाइट फाइनली जाती है, with respect to medium A. ठीक है जी, तो ये आपको याद रखना है। और डिनोट कहाँ से करते हैं? ए म्यू बी। ए बी पहचान के लिए है, ए पहले वाला मीडियम, बी बाद वाला मीडियम। तो पहले से बाद में जा रही है, ए से बी तक लाइट जा रही है और बाद वाले का refractive index find, find out किया जाएगा पहले वाले मीडियम के रेस्पेक्ट में।
और refractive index of second medium with respect to first medium भी बोल सकते हैं, refractive index of B with respect to A भी बोल सकते हैं, या अगर आपको ग्लास और एयर नाम पता है तो आप रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास बोल सकते हैं इसको विद रिस्पेक्ट टू एयर। तो इस क्लास में आपने दो चीजें पढ़ ली कि रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन क्या होता है, लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है उसे रिफ्रैक्शन कहते हैं, जैसे कि यहाँ पर जा रही है। और रिफ्रैक्शन के दो लॉज क्या होते हैं। पहला लॉ, तीनों rays, incident ray, refracted ray और नॉर्मल, तीनों सेम प्लेन में लाया करते हैं, जैसा कि आप इस डायग्राम में दिख रहे हैं, ये प्लेन ये सरफेस है। और एंगल ऑफ इंसिडेंस के साइन और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन के साइन का जो रेशियो है वो हमेशा कांस्टेंट होता है, कांस्टेंट ये रहा, और कांस्टेंट का नाम है ए म्यू बी। इसको पढ़ते हैं refractive index of medium B with respect to medium A. अब आपको नेक्स्ट टर्न पर यह पढ़ाया जाएगा कि ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किन-किन चीजों पर डिपेंड करता है, on what factors this refractive index depends. तो उसके लिए हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए आज का गुड बाय, टेक केयर।